पिसम्लायर हमार रहीम पॉलेटिक्स अफ पाकिस्तान 2008-2014 एलेक्शन दोहजार आठ दोहजार साथ में बेन जीर बुट्र की वफात के बाद जो है 2008 में एलेक्शन मुनाकित थी जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीक नून जो यह दो पॉलेटिकल पार्टी सी में लीडिंग पार्टी थी जिन्हों ने एक्शन में हिसा लिया था यह election February 18-2008 को मुनाकित थी और इस election में जियाता जो सीटे है वो पाकिसान पीपल पार्टी ने जीत लिए क्योंकि बेन अजीर बुटो के कतिल के बाद जो है वो पुलेटिकली जो है वो लोगों से जो है वोट लेने में कामियाब हो गए थे एस तरह 2008 के अलेक्शन में पाकिसान पीपल पार्टी ने जए तरह अक्सृरियर जो है अक्सीर सीट जोह उन्होंफं आर्मिशन अफ गोर्डमेंट दोहजर आट 21 फेरोरी दोहजर आट को जो पाकिसान पीपल्स पार्टी पाकिसान मुस्लिम्ली गनीन और अन्पी ने मिल कर जो कोलेशन गोर्डमेंट बनाए मख्लूस हकोमत बनाए सेंटर और प्रोविंस में और दोहजर आट में मार्च सेवंटी तूथोजन एट इसमें जो न्यू लिजिजितने पॉइंटेट हुए थे 342 लेजिसलेचर जो है कानुमसास इसिम्ली के मेंबर यह कुमिसिम्ली के मेंबर उन में से 339 मेंबर जो है 17 मार्च दोहजर आट को अपने होड़ने का अलफ ले जाता है तो प्राइम मिनिस्टर जो है उसको रजा की अलानी को जो है निशनल इसमेली ने नया प्राइम मिनिस्टर बना दिया बहीं मोर देन तू थर्ड मेजारती के साथ तो पूट एक कोलेशन अपने इंपावर ताकि मुषरफ के खिलाफ जो कोलेशन गौर्णमन्ट है वो अख़दार में आजाए नविच तर न्यूली न्यू लेडर यूस इमिजेर तो आडर दर रिलीस अप डिपोस जज़ अप सिपेरियर कोर्ट केट अडर डिटेंशन फ इनके रिलीस करने का उनको निकालने का आडर जैरी कर दिया रिजगनेशन अप प्रेज़टन परवेश मुषरफ प्रेज़टन परवेश मुषरफ रिजाएंट अन 18 अगस 2008 आटर मेंग इन पावर फर नाइन येर अप नो साल के बाद जो एठार आगस 2008 को मुषरफ ने अ आक्टिंग प्रेज़टन 2008 अब मुषरफ के 18 अगस के सिफ़े के बाद जो है सेनेट के चेर्मेन जो है मुहमत मियां सोम्रो जो वो सदर बने की ने सदर की इंतखाब तक और वो जो है बाकिस्तान उसे क्यू काईद ग्रूप से इनका तालोग था और वो 18 अगस 2008 से 9 सिप् पाकिसान पीपल पार्टी के दोरों को मत्या टारिरिजम बहुत ज्यादा थी देश्यत कर दी जिसमें तालवान का हमला भी था इसके लवाद अमरीकी ड्रोन हमले कवाईलियो अलागों पर बहुत ज्यादा बढ़ रहे थे इस दोरां तो मुल्क में हर जगा तो देश्यत क बहुत ज्यादा थी यूथ अनिप्लाइमेंट बोरिजगारी आम थी नौजवानों में पूर्टी गोर्बत पाकिसान में बाड़ी थी और इंफ्लेशन में बेंगाई की शराबी रोज बे रोज ज्यादा होती जार थी एकुछ मसायने पाकिसान पीपल पार्टी की दोर के प्रेजडेंट अब जो है मिया मुहमेद सम्रू एक्टिंग प्रेजडेंट रहे 9 सिप्टमबर तक इनके वाज़े पाकिसान पीपल पार्टी के कोजर्में जो आसिफली जर्दारी उन्होंने एलेक्शन लड़ा प्रेजडेंट के लिए और इस तरह जो है 2008 में सदर आवाने सदर में उपरेशन इनकी सवात में उपरेशन हुआ पीपल्स पार्टी के दो में माई 29 अधी मिलेटर लांच एन आपरेशन इन सवात अगें द पाकिस्तानी तालिवान फालू इंकी गौर्डमन के आडर पर जो है 2009 में सवात आपरेशन की गई तालिवान के आपरेशन इन सवाधिस्तान इन सवाधिस्तान इन सवाधिस्तान में जो है लंच किया गया ऑपरेशन अगेंज तेरी के तालिवान पाकिस्तान के खलाफ यह अपरेशन की 2009 में October 7 2009, the army top commander expressed their serious concerns on some of the classes of the so-called Kerry Lugar Bill which blew to which affect national security Kerry Lugar Bill, American government के तरफ से एक बिल लाया गया और इस बिल के जरिये, the bill was aimed at releasing 1.5 billion US dollars per year to Pakistani government as non-military age for the period 2010 to 2014. इसमें 105 billion जो है अमरिका हर साल पाकिस्तान को इंदाद करेगा, non-military age होगा यह आप इनकी जिफा के रहने है गेर military होगा 2010-2014 तो लेकिन पाकिस्तानी फोश को इस पर serious concern इसलिए थी क्योंकि इस बिल के जरे पाकिस्तानी जो है नेशनल security एक खत्रे पढ़ सकती थी, drone समले कर रहे थे कि बहुत सारे कुर्बानिया पाकिस्तान को देनी पाड़ रही थी, इसके जिल अगर बिल के जरे तो इस वज़े से आर्मी के top commander इस बिल से खुश नहीं थे आगाज हुदूर बलोचिस्तान नवंबर 2009, the government unveiled a conciliation package with an offer of dialogue with the Baloch, government ने इनकी बलोच से, बलोच लीडर से एक सखत की package पर, जिसके और डायलाग की बलोच लीडर से दा package का आगाज हुदूर बलोचिस्तान, कह जाते है promise of probes into political murder और इस तरह जो है, इस package के जरिये जो है, political murder जो है, जो अगर कोई political कतिल किया जागा तो इसको बागादिस का सद्देबाब किया जागा, halting of new containment as well as moral local control and resources, और जो है, local resources पर बलोचिस्तान की लोग ही जो है, वहाँ पर अपनी हुकुमत इनकी होगी, इस तरह जो है, बलोचि अपनी हुकुमत. जब्याहदा मालायती तरपर खुद मुथडारी देने केलिए कमिशिन इस कमिशिन की स्पारचाट शामिल की गई ताकि जद्याहदा जब्याहदा प्रोडक्शन अंगें हमेशा जह वो रुजू करना ना पड़े प्रोटेक्शन अगेस हरास्मेंट अफ फूमें प्रेजडिल दरदारी ने साइन किया मार्च 9 2010 को एक बिल पर प्रोटेक्शन अगे इन हरास्मेंट फूमें अच्ड प्लेस बिल 2010 aimed at providing a safe or working environment to women, खवातीन जहां पर काम करती है, वर्किंग प्लेस पर वहां पर खवातीन के हरास्मेंट को रोखने के लिए ये बिल बनाया गया, और उन्हें बाकाइदा ये मैंचिन की, इनकी दोरे कुमेंट में खवातीन को मर्दों के बराबर जो हुकूफ दिया जाएगा, जो कि पाकिस्तान के आएंगे देदी गई है, प्राइम निस्टर पाकिस्तान, अब यूसुफ रजा की एलानी, उन्होंने मुस्ताफिय होना प उन्हारी के खलाफ उन्हें सिविस गौर्टमन को ख़त लिखने का जो कि उन्होंने नहीं किया, तो इस वजह से अकंटेम अकोर्ट केते हैं, प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा के लानी जो है वह उन्हें अप्रवदे से उफदा चोड़ना पड़ा तो राजा एकनेशन ट्रम आंस 16 मार्श 2003 तक जो है वो प्राम मिस्टर है पाकिसान के 18th Amendment Bill, Main Important जो पीपल पार्टी की दोर में जो आहम बिल पास वो अठार भी आईनी तर्मी में, The National Assembly passed the 18th Amendment to the Constitution of Pakistan abolishing the Presidential Power to Unilaterally Dissol the Parliament, the amendment also renamed the North West Frontier Province to Khyber Pakhtun Kha. It went through the Senate on April 15, 2010 and became an Act of Parliament after being signed by President Aasip Ali Zarzai the same month. कि इस बिल के जरी क्या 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 जो मुशराफ ने और इस से पहले जो जियाहुलहक ने बहुत जदा बढ़ा है थे सत्रवी तर्मीन के जरीए और उसको सदर की खियारात को कम कर दिया ताकि वो जो इसेमली को न तोड़ सके इसके इसके अलावा बहुत सारे खियारात जो सुभूं को सुभूं को सुभूं को सुभूं को और जो नार्थ वेस्ट फ्रॉंटिर पोइन नडवलीफी का नाम जो है वो चेशकर के खेबर पक्तुन खुआ रखा गया इस बिल के जरीए किलिंग अफ उसामा बिन अलादिन 2011 में जो है उसाना बिन अलादिन को जो है अमरीकन एर फोर्स ने जो है किल कर दिये वटाबाद के मकाम पर एंडिंगे नियर लिटे नियर वर्ड वाइट हंट आप्ट मास्टर माइड अफ सिप्टमबर 11 अटे क्योंकि 11 सिप्टमबर के अबर 10 साल तक अमरीका उसामा बिन अलादिन के पीछे पड़े थे और फाइनली 2011 में उन्हें वटाबाद में एक काम से ग्रिफतार के अगोंने मार डाला गया नेटो फाइटर्स किल्स 25 पाकिसानी मेलेटर परसनल जो है 2011 में नेटो फाइटर्स ने 25 पाकिसानी मेलेटर परसनल को एर स्ट्राइक के जरी जो है ड्रोन स्ट्राइक के जरी जो है ट्राइबल एरियास मुहमधन में जो है मार डाला तो जिसकी वज़े से पाकिसान और पोजिंकी मर्डर के बाद लेकिन जुलाई 2002 को पाकिसान ने दोवारा रियो पंड किया जब यूसेफ रजाग रानी डिस्कौलफाइब जो के भी हमने पड़ा कि सुप्रीम कोड ने यूसेफ रजाग रानी को जो डिस्कौलफाइब किया फर होल्डिंगे सीट अपर्लिमें लेजिन देट अपरेल 29,2008 को बईये 7th Member Bench of Contempt Code लेजिंग की खराएब कोड़ रजाग आप इसक्वालिपाइब किया फरह ऑड़ां से डिस्क्वालाई को जो के दिस्कौलिफाइब कर दिया और इसकी जे बरादिया परिश्यरफ जे पाकितान के प्राइमिलिट्र बन गया गवर्नर रूल वस इंपोस इन बुलिचस्तान 14 जनवरी 1913 को बुलिचस्तान की हुकुमत को खतम कर दी गई डिस्मिस कर दी गई और वहां पर गवर्नर रूल नाफिस कर दिया गया यह दमीर वस टेकन गे आफटर दे बॉम्मिंग इन कोईटा डेट के अवर हंड़र्ट पीपल मौस अफ देम हजारा इसले किया गया क्योंकि कोईटा में ज्वे सु कितिदाद में हजारा को किल कर दिया गया खतिर कर दिया इसके बाद रुषिसान में गवर्नेर रुष राह कर दिया गया तेरह पंदरह जन्मीर दो हजार तेरह सुप्रिम कोड डारेक्ट अथार्टी टोर्स आल दोस एक्यूस इन दे रेंटल पावर प्रोजेक्ट केस के जरे जो जो जिसने खुरुदबूर की उनको पकड़ने का जिसमे राजा प्रेसा श्रफिस अमंग दे अक्य इसमें शामिल थे कंस्ट्रक्शन एंड ऑपरेशन अफ गवादर पोर्ट पीपी के दोवर में 2013 में मल्टी बिलियन डालर दस्खत के चाइन और पाकिस्तान के दन्मियान और गवादर बाक्टार तोर पर ऑपरेशनल किया गया चला गया तरपोर्ट सद्विलमेंट इस एक का सिर्चाइन और इसमें धाय वादर पीपेशनल होने के वज़े से कास्रीशक अब गेस्पपलाइन पाकिसान और पाकिसान हुर्ड आरान के दर्मियान था रहांचिन डियangen गेस्पपलाइन पर दस्तखत हुए है और इनका इनचरे स्ट्टिंट इस्टों प्लेस आप्ले इसकी निग्रेशन की दमकी दी थी और एकनामिक संक्शन यानिकी पावन्दी लगाने के काई से बाउजीद भी 7.5 बिलियन गेस पाइब लाइन पर पाकिसान एरान के दन्में बाकाईदा जोए आगास हो गया end of government 16 मार्च 2013 अब 2013 में 25 साल पूरे के पाकिसान की तारिख में डिमोक्राटिक गौर्डमेंट ने पहली बार 66 साल के बाद अपना 25 साल का टाइम पीरियट पूरा कि इसे पहले किसी भी गौर्डमेंट ने अपने 25 साल पूरे नहीं कहते बहुत सारे इनके हर्डल्स रहें unstable होने के बावजूद जोए इस वेलेंट गौर्डमेंट ने अपके पूरे 5 साल हकुमत की और 2008 से 18 फिबरी 2008 से 16 मार्च 2013 तक अक्नी हकुमत काईमरे की और 16 मार्च के बाद यह हकुमत जो आइजमर्टिकली खतम हो गए तो यह था पाकिसाना एन पीपल्स पार्टि के और 2008 से 203 तक